नमस्कार आप सभी को। आज से इस नए सत्र को हम शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम है किताबों की दुनिया, जिसमें हम हर हफ्ते एक नई किताब का review करेंगे। हम ऐतिहासिक, राजनीतिक और भी कई जो महत्वपूर्ण हैं इस देश के लिए, इस देश के संस्कृति को लेकर, उन किताबों को हम आपके सामने लाएंगे। विभिन्न प्रदेशों की जो राजनीतिक कहानियां हैं उनको आपके सामने लाएंगे। जिन किताबों में उन कहानियों को उखेड़ा गया है उनको हम आपके सामने लाएंगे। तो इस नए सत्र को अगर आपको पसंद आता है तो आप ज़रूर हमें अपनी राय दीजिएगा, और आपको अगर अपनी राय देनी है कि किस बुक का review हम करें तो भी आप अपनी राय हमें ज़रूर दीजिएगा। तो इस वीडियो को शुरू करते हैं। आ, तो आज का जो हमारा book review है, जो हमारा पहला book review है वो है ये। इस बुक का नाम है GandhiMaidan, bluff of social justice. Bihar की राजनीति पर बहुत कम किताबें लिखी गई हैं। अब ऐसा क्यों, ये मुझे भी नहीं पता, क्योंकि जिस बिहार से इतने बड़े बड़े पत्रकार निकले, इतने बड़े बड़े लेखक निकले, फिर भी बिहार की राजनीतिक इतिहास को लेकर बहुत कम किताबों को लिखा गया। लेकिन जो किताब मेरे पास है, GandhiMaidan, bluff of social justice, ये किताब बिहार की राजनीति को, जेपी आंदोलन के बाद की जो राजनीति बिहार में एक नई और नई तरह की राजनीति जिसमें नए लोग आए, उस राजनीति, खासकर बिहार के पिछले तीन दशकों की राजनीति जो कई मायनों में महत्वपूर्ण है, बिहार के विकास को लेकर महत्वपूर्ण है। आज हम, मैं भी एक बिहारी हूँ और बिहार पे ये आरोप है कि बिहार पे ये आरोप लगाया जाता है कि बिहार के लोग बाहर जाकर काम करते हैं, बिहार बिहार में रोजगार नहीं है। ये भी बिहार के लोग ही बिहार पे आरोप लगाते हैं, बिहार के राजनेताओं पे आरोप लगाते हैं। इस पुस्तक को पढ़ के आपको एक चीज़ कंफर्म आप हो जाइए कि इस पुस्तक को पढ़ने के बाद आपके हर सवाल का जवाब मिलेगा। आगे मैं इस पुस्तक के बारे में दो तीन चीज़ बताऊंगा मुख्य रूप से कि इस पुस्तक में कौन-कौन सी ऐसी राजनीतिक घटनाएं हैं जिसे मैं भी नहीं जानता था और जिसे पढ़ने के बाद मुझे भी बड़ा आश्चर्य हुआ, क्योंकि मैं लगातार बिहार की राजनीतिक घटनाओं को देखता रहता हूं और इतिहास को जानने की कोशिश करता हूं विकिपीडिया से। लेकिन पुस्तकों की सबसे रोचक बात यही होती है कि जो हम वीडियो या फिर गूगल पर नहीं ढूंढ पाते वो हम पुस्तकों के माध्यम से पता कर लेते हैं। इस पुस्तक को लिखा है अनुरंजन झा जी ने। पत्रकार हैं, बड़े पत्रकार हैं, बाईस सालों, लगभग दो दशक से अधिक के इनकी पत्रकारिता का कैरियर है और इंडिया न्यूज़ में न्यूज़ डायरेक्टर रहे, सीएनईबी के प्रधान संपादक और सीईओ रहे, दिल्ली विश्वविद्यालय से ग्रेजुएट हैं और पत्रकारिता के सबसे बड़े संस्थान आईआईएमसी से इन्होंने पत्रकारिता की पढ़ाई की है। जनसत्ता जैसे महत्वपूर्ण और एक नामी अखबार के से इन्होंने अपनी कैरियर की शुरुआत की। उसके बाद जी न्यूज़, आज तक, इंडिया टीवी की लॉन्चिंग टीम का भी ये हिस्सा रहे। इनकी पहली किताब रामलीला मैदान और अन्ना आंदोलन पे, अन्ना आंदोलन को लेकर उन्होंने वो किताब लिखी रामलीला मैदान नाम से। उसके बाद GandhiMaidan उन्होंने आया, GandhiMaidan उन्होंने लिखा, जिसमें उन्होंने मुख्य रूप से बिहार की राजनीति और खासकर जो पिछले तीस वर्षों की राजनीति है, Lalu Prasad Yadav और Nitish Kumar की जो राजनीति का पूरा सफर है, 2019 तक शायद इन्होंने इस किताब में उन पूरे प्रकरण को उन्होंने बताया है, बड़े डिटेल्ड तरह से बताया है पढ़ के आपको, क्योंकि मैं 200 पन्नों का ये किताब है, 200 बता रहा हूँ आपको, 217-18 पेज का ये किताब है। मैंने चार दिनों में, तीन दिनों में मैंने पढ़ लिया। तीन दिन, चौथे दिन में, चौथे दिन अंतिम दिन में कुछ तीन चार पेज बचे थे, तो समझ लीजिए चार दिन में, क्योंकि इस किताब को जब मैंने पढ़ना शुरू किया तो मैं रोक नहीं पा रहा था खुद को। इसके पीछे वजह यह भी हो सकती है कि उत्सुकता है बिहार की राजनीति को जानने की, लेकिन आ, इसे दुर्भाग्य समझिए कि बिहार की राजनीति पर उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद बिहार की राजनीति को लेकर कोई भी पुस्तक नहीं है। तो चलिए इस बुक में जो कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं उसको हम जान लेते हैं। इस बुक की शुरुआत Lalu Prasad Yadav से ही होती है। Lalu Prasad Yadav 1990 में पहली बार मुख्यमंत्री बनते हैं। कैसे मुख्यमंत्री बनते हैं, कैसे कांग्रेस का पतन होता है, इस कहानी को लेकर शुरुआत होती है। पह, पहले पहला जो शीर्षक है इस किताब का, उस किताब का पहला शीर्षक है लालू यादव एक युवा नेता से दलित पिछड़ों की आवाज तक। पहला शीर्षक है। इस पे अलग अलग तरीके से Lalu Prasad Yadav कैसे मुख्यमंत्री बनते हैं, कैसे उनके राज में गुंडागर्दी पनपती है, कैसे बिहार जिस समय पूरे देश में उद्योग धंधे फल फूल रहे थे, उद्योगीकरण हो रहा था, उस दौर में कैसे Lalu Prasad Yadav ने बिहार को गर्त में डाल दिया। इस किताब में मुझे एक चीज़ और पढ़ने को मिला कि Lalu Prasad Yadav के 15 साल, Lalu Prasad Yadav और राबड़ी देवी के जो कार्यकाल थे, सड़कों की स्थिति क्यों इतनी बदतर रही, कितने किलोमीटर सड़क बनी, वो इस किताब में इन्होंने लिखा है। उसके बाद राबड़ी देवी कैसे Lalu Prasad Yadav मुख्यमंत्री बनते हैं, उसके बाद दूसरी बार मुख्यमंत्री बनते हैं, लेकिन उसके बाद जब चारा घोटाला जैसे मामला, उनके चारा घोटाला के मामले में उन पे गिरफ्तारी की तलवार लटकती है, तो वो मुख्यमंत्री पद छोड़कर राबड़ी राबड़ी देवी को मुख्यमंत्री बनाते हैं। इसमें एक एक महत्वपूर्ण एक एक वाक्य है कि राबड़ी देवी रोने लगती है, फूट फूट कर रोने लगती है। वो वाक्य पढ़ने लायक है, मैं पूरी तरह से नहीं बताऊंगा क्योंकि इस उसके लिए आपको पढ़ना जरूरी होगा ये किताब। तो मुख्य रूप से Lalu Prasad Yadav का जितना चैप्टर है उस चैप्टर में एक चीज़ मुझे कॉमन लगा कि Lalu Prasad Yadav अपने Lalu Prasad Yadav और राबड़ी देवी जो कार्यकाल रहा, राबड़ी देवी मुख्यमंत्री रही, वो सांकेतिक रूप से ही थी, सरकार Lalu Prasad Yadav ही चला रहे थे। उनका मुख्य उद्देश्य मुख्यमंत्री बनने के बाद जिस तरह से लालू यादव अभी भी वो सोशल जस्टिस का नारा लगाते हैं कि हमने बिहार में सोशल जस्टिस किया, लेकिन इस किताब को पढ़ के आपको लगेगा कि Lalu Prasad Yadav ने किस तरह से पिछड़ों और दलितों के नाम पर बिहार को लूटा, बिहार को विकास से दूर रखा, बिहार में कैसे जातीय संघर्ष उन्होंने करवाए। ये ठीक है, एक चीज एक चीज लेकिन एक चीज और है इस किताब में कि बिहार Lalu Prasad Yadav के टाइम में हिंदू मुस्लिम सांप्रदायिक दंगे नहीं हुए, लेकिन जातीय संघर्ष का इतिहास अगर बिहार में के पन्नों को खोला जाएगा तो सबसे अधिक Lalu Prasad Yadav के टाइम में जातीय संघर्ष हुए। अगरों पिछड़ों के नाम पे कत्ल होना, किस तरह से नरसंहार होना, वो सभी इस किताब में लिखा हुआ है। एक एक और एक और इसमें वाक्य है कि जिस कांग्रेस को Lalu Prasad Yadav ने कोस कोस कर सत्ता से बाहर किया और फिर खुद मुख्यमंत्री बने बिहार के, उसी कांग्रेस के कदमों में जाके एक, एक समय में Lalu Prasad Yadav गिरे और उस वक्त कांग्रेस के जितने एमएलए बिहार में थे विधायक, उन सभी को Lalu Prasad Yadav ने अपनी सरकार में मंत्री पद दिया। ये कहानी जानना जरूरी है। दूसरा, इसमें ये दो तीन चंपा विश्वास जो एक मशहूर प्रकरण था, सुशील कुमार मोदी ने जिसके खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उसका भी वाक उसका भी इन्होंने उल्लेख इस किताब में किया है। उसके बाद Nitish Kumar, जो अगला टॉपिक है, Nitish Kumar जंगल राज का अंत। इसमें Nitish Kumar के जो कार्य हैं, कैसे उनका पहले दो वर्ष का कार्यकाल अपराध को बिहार में पैंसठ फीसदी कम कर दिया। Nitish Kumar ने पहले कार्यकाल के पहले दो वर्ष में अपराध को मात्र दो वर्षों में पैंसठ फीसदी कम कर दिया।
इस किताब में उन्होंने उसका उल्लेख किया है। साथ ही इस किताब में Nitish Kumar ने बिहार में शिक्षा व्यवस्था को कैसे गर्त में डाल दिया, क्योंकि Nitish Kumar के आने से लोगों में विश्वास बढ़ गया था। Nitish Kumar को लेकर लोगों में विश्वास था कि नीति, क्योंकि जिस दौर से बिहार गुजरा था उस दौर के बाद Nitish Kumar को लोग लोग भगवान की तरह मान रहे थे। Nitish Kumar के आने के बाद अपराध कम हुआ, लेकिन अनंत सिंह जैसे लोगों को राजनीति में लाकर और खुद अपने दल के साथ लाकर और खासकर छोटे सरकार का उपाधि दिलवाकर वो भी उसी राह पे चल पड़े। Nitish Kumar को कुर्सी का मोह किस तरह से आया, उन्होंने किस तरह से 2013 में नरेंद्र मोदी का विरोध करके भारतीय जनता पार्टी का, उन्होंने भारतीय जनता पार्टी से वो अलग हुए, फिर कैसे वो राजद से मिले, वो भी इस पुस्तक में है। तो कुल मिला के, ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाएगा, कुल मिला के इस पुस्तक में ऐसा भी नहीं है कि Lalu Prasad Yadav की बुराई की गई और Nitish Kumar की सिर्फ वाहवाही। इस पुस्तक में Lalu Prasad Yadav और Nitish Kumar दोनों एक समय में जो बहुत अच्छे दोस्त हुआ करते थे, साथ में जेपी के आंदोलनों में नारे लगाया करते थे, जब वो सरकार में आए, जब वो सत्ता में आए तो जेपी के आदर्शों का इन दोनों ने कैसे खून किया, यह इस किताब में अनुरंजन झा जी ने वर्णित किया है, लिखा है। बिहार की राजनीति को समझने के लिए इससे अच्छी किताब, और खासकर जेपी आंदोलन के बाद की राजनीति को समझने के लिए इससे अच्छी किताब मेरे समझ से बाहर है। और, और भी है, बहुत कुछ किताबें हैं, लेकिन जितने आसान शब्दों में इस किताब में अनुरंजन झा जी ने लिखा है, उससे आसान शब्द में और कुछ नहीं हो सकता। आ, तो ये किताब आप लोग ज़रूर पढ़िए, क्योंकि अभी जिस दौर से हम लोग निकल रहे हैं, जिस दौर से हम लोग गुजर रहे हैं, वो सोशल मीडिया का ज़माना है, वो इंटरनेट का ज़माना है और होना भी चाहिए। लेकिन जो आपको ज्ञान पुस्तक से मिलता है वो ज्ञान कहीं और से नहीं मिलता है। और इस इस किताब को मैं पढ़ने की, और इस किताब की कीमत भी ज़्यादा नहीं है, एक सौ पचहत्तर रुपये कीमत है, अमेज़ॉन और फ्लिपकार्ट पे आपको मिल जाएगा, वहाँ और कम में आपको मिल जाएगा। तो उतना तो हम आप ज़रूर पुस्तक पे खर्च कर सकते हैं। महीने में एक पुस्तक भी पढ़ेंगे तो, और जिन्हें राजनीति में खासा इंटरेस्ट है वो इस पुस्तक को ज़रूर पढ़ें। एक बार फिर मैं इस पुस्तक का नाम बता देता हूँ, उसके बाद दो प्रकरण का जिक्र करूँगा जो इस पुस्तक में हैं, उसके बाद फिर इस वीडियो का अंत करूँगा। तो इसका नाम है GandhiMaidan bluff of social justice, ये इस पुस्तक का नाम है। इस पुस्तक को हिंद युग ने, युग ने छापा है।
एक सौ पचहत्तर रुपया इस पुस्तक का दाम है, लेकिन फ्लिपकार्ट अमेज़ॉन पे वो कम हो जाएगा। तो इस पुस्तक में दो दो प्रकरण जिसका मुझे याद आ रहा है कि एक तेज प्रताप यादव जब 2015 में राजद और Nitish Kumar की सरकार बन रही थी, तेजस्वी यादव उप मुख्यमंत्री बनने वाले थे, उस समय तेज प्रताप यादव का एक प्रकरण का जिक्र इस पुस्तक में किया गया है कि कैसे वो रिवॉल्वर निकालते हैं, कैसे Nitish Kumar जब अचानक से Lalu Prasad Yadav के आवास पर पहुंचते हैं तो वह वो दृश्य देखकर स्तब्ध रह जाते हैं, कैसे रातों रात मंत्रिमंडल की सूची बदली जाती है। साथ ही एक और प्रकरण है और वो प्रकरण और भी महत्वपूर्ण है, दिलचस्प है, जो तेजस्वी यादव, नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव बार बार कहते हैं कि हम भाजपा से अगर हाथ मिला लेते हैं तो हम भी आज गंगा नहा लेते हैं, Lalu Prasad Yadav जेल में नहीं होते। लेकिन कैसे भूपेंद्र यादव, जो कि कट्टर यादव एक तरह से कहे जाते हैं, जातिवाद उनमें कूट कूट कर भरा हुआ है, उनके जरिए किस तरह से अमित शाह को संदेश पहुंचाया जाता है कि राजद और भाजपा एक हो जाएं, ये भी जिक्र इसमें है। तो जिस प्रकरण को लेकर, जिस प्रकरण के बारे में हम अब सोच नहीं सकते हैं, वो इस पुस्तक में उकेरा गया है। तो आप सभी लोग इस पुस्तक को जरूर पढ़ें और अब हर हफ्ते कम से कम एक वीडियो, एक पुस्तक का review मैं आपके सामने लेकर ज़रूर आऊँगा। बाकी इस इस पुस्तक का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा फ्लिपकार्ट को लेकर। फ्लिपकार्ट पे जहां ये उपलब्ध है वहां से आप इसे खरीद सकते हैं। हमारे ये BOOK REVIEW का पहला वीडियो है, कैसा लगा आप हमें ज़रूर बताइएगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात, अगर आपकी कोई राय हो, आप अगर चाहते हैं कि हम किसी पुस्तक का review करें तो आप हमें ज़रूर अपनी राय दीजिएगा, इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और इस, इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाइएगा। अब तक के लिए अभी के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।